जय बद्री विशाल की, जय बद्रीनाथ धाम की। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही सुंदर खुशखबरी लेकर आए हैं हम आपके लिए। एक अद्भुत संयोग या यूँ कहिए कि एक अद्भुत चमत्कार इस बार घटित हुआ है, वो भी कोरोना काल में, जब सारा देश इस संकट में जूझ रहा है कि क्या करें, कैसे करें, कोई दैवीय चमत्कार हमारे देश को इस संकट से बचा ले, तो सचमुच जय बद्रीनाथ जी, आपकी ऐसी कृपा इस बार देखने को मिली है कि कहते हैं प्रत्येक वर्ष जब बद्रीनाथ धाम के कपाट बंद किए जाते हैं तो घी लगा हुआ कंबल, जो कि शुद्ध देसी गाय का घी होता है, उससे बद्रीनाथ धाम जी की प्रतिमा को ढक दिया जाता है। और जब अगले वर्ष कपाट खुलते हैं तो जी हाँ, वो घी सूखा हुआ मिलता है। लेकिन इस बार ऐसा चमत्कार हुआ है कि जब घी से लेपा हुआ कंबल उनको उड़ाया गया था और उसके बाद जब अगले वर्ष यानी कि अभी फिलहाल 15 मई को जब इस बार कपाट खुले हैं तो जानते हैं दोस्तों क्या हुआ? वही जो सालों में एक बार कभी कभार घटित होता है ऐसा प्रसंग। जी हाँ, प्रतिमा पर घी का लेपन पाया गया, वो भी पिघली हुई घी। सचमुच इतनी कड़ाके की ठंड में जहाँ पर खून भी जम जाए, वहाँ पर घी ऐसा सुंदर सुशोभित हो रहा था भगवान नारायण की प्रतिमा पर कि देखकर हर कोई दंग रह गया। और सचमुच सब लोगों को उम्मीद जग गई कि इस भयंकर त्रासदी में हमारा देश भगवान बद्रीनाथ जी का आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त करेगा और पूरी दुनिया को ये हिंदुस्तान दिखा देगा कि हिंदुस्तानी सबसे आगे हैं, भक्ति में सबसे आगे हैं, विश्वास में और सबसे आगे हैं शक्ति में। जी हाँ, हिंदुस्तान की भक्ति और भक्ति की शक्ति देखेगा पूरा वर्ल्ड, जी हाँ, पूरा संसार। और इसी उम्मीद में कि आने वाले समय में हमको, आपको, सभी को भगवान श्री बद्रीनाथ जी की अद्भुत कृपा मिलेगी, साहस मिलेगा हम हिंदुस्तानियों को कि हम अपने अपने दुख भुला सकें, अपने कष्ट मिटा सकें। और हाँ, एक बात और आपसे हम निवेदन करना चाहेंगे कि जब भगवान बद्रीनाथ जी ने इतनी बड़ी अनुकंपा की है हमारे और आपके ऊपर, तो अगर संभव हो जाए तो हमारा निवेदन है कि ज़रूर से ज़रूर कोशिश कीजिएगा कि बद्रीनाथ जी के दर्शन करने के लिए आप अवश्य हिमालय की ऊंची ऊंची सुंदर सुनहली बर्फीली चांदी जैसी दिखने वाली उन पहाड़ियों पर स्थित इस सुंदर धाम के, जहां पर साक्षात नारायण का वास है, साक्षात महादेव का वास है, वहां पर अवश्य जाएं और भगवान के दर्शनों का आनंद लाभ लें।
चलिए हम भी यही प्रार्थना करते हैं कि आप लोग कोरोना काल में सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, हमारा भारत आगे बढ़े, स्वस्थ रहे, समृद्ध रहे और साथ ही साथ विश्व गुरु बनने की दिशा में हम आगे बढ़ें। जय भारत, जय हिंदुस्तान, जय बद्रीनाथ धाम।